नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 24 जून 2022 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। आज फ्राइडे का दिन है, छह आर्टिकल्स छपते हैं, जिसमें से मैं आपसे चार आर्टिकल्स डिस्कस करने वाला हूँ। एक तो यूक्रेन ने रिसेंटली इस्तानबुल कन्वेंशन को रेटिफाई कर दिया इसका क्या मतलब है? इस्तानबुल कन्वेंशन किससे डील करता है? इससे वुमेन राइट पे क्या फ़र्क पड़ेगा? इन सब चीज़ों के बारे में व्यू पॉइंट है, इसको देखेंगे। Sena rebellion के रिस्पेक्ट में एक आर्टिकल है, इसकी बात करेंगे। कोलंबिया में नए राष्ट्रपति चुने गए हैं और ये जो नए राष्ट्रपति है वो लेफ्टिस्ट ब्लॉक के हैं। तो कोलंबिया की पॉलिटिक्स को थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, कोलंबिया में पॉलिटिक्स किस प्रकार से काम करती है, इसका आपको हल्का फुल्का आइडिया होगा अगर आपने ये नेटफ्लिक्स की एक सीरीज़ है नार्कोस नाम की, उसको अगर देखा हो। पाब्लो एस्कोबार पे बोस्ट है, मेडलिन कार्टल, काली कार्टल, उसमें एफएआरसी भी आता है, कैसे सरकार इन कार्टल से लड़ाई करती थी। तो एक बेसिक हिस्ट्री यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत बताऊँगा अभी आपको इस video में। अभी क्या हुआ है रिसेंटली कोलंबिया में जो हिस्टोरिकल शिफ्ट है, ये किस प्रकार से चीज़ों को ग्राउंड लेवल पर बदल सकता है, इसको देखेंगे। और इस समय पे हमारे देश के थर्मल पावर जनरेटर्स के सामने क्या प्रॉब्लम है, किस हद तक कोल की कमी है, हमने कितना कोल इंपोर्ट किया, कितना कोल प्रोड्यूस किया, इन सब चीज़ों के रिस्पेक्ट में एक आर्टिकल दे रखा है, इसको देखेंगे। फिर भाई लेफ्टिनेंट जनरल डीएस हुडा और air vice marshal Manmohan Bahadur, ये क्या बोल रहे हैं कि भाई अग्निपथ एनर्जाइज करेगा या डीमोरलाइज करेगा, इसके बारे में हम ऑलरेडी बहुत बात कर चुके हैं, कहीं पे भी अब कोई बहुत ज्यादा एक्स्ट्रॉर्डनरी पॉइंट्स है नहीं, आप चाहो तो आर्टिकल को पढ़ सकते हो, मैं इसको अलग से डिस्कस नहीं कर रहा हूँ और ना ही मेजोरिटेरियन पॉलिटिक्स और मुस्लिम मार्जिनलिटी वाला कर रहा हूँ। चार आर्टिकल्स जो कि एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से ज्यादा इंपॉर्टेंट है और अभी के लिए ज्यादा रेलिवेंट है, जो कि बाकी दोनों आर्टिकल्स के ऊपर पहले काफी बात हो चुकी है। तो शुरुआत करते हैं आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों चीजों का लिंक दिया हुआ है। इंस्टाग्राम पे आपके साथ जुड़ने की कोशिश करता हूँ, टेलीग्राम ग्रुप पे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ और लेक्चर की नोटिफिकेशन दोनों मिल जाएगी। हो सके दोस्तों तो ज्वाइन बटन दबा के और सुपर thanks का ऑप्शन दबा के हेल्प करें, that will be very very helpful. क्योंकि सारी की सारी वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट हैं तो आप ये दोनों बटन दबा सकते हैं। चलिए, a turning point for Ukraine and its women rights. यहाँ पे यूक्रेन ने इस्तानबुल कन्वेंशन को रेटिफाई किया। अब ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों, इसको समझते हैं। इस कन्वेंशन को रेटिफाई करके जो कीव है, जो यूक्रेन है, वो और पास चला गया है यूरोप के। जो यूक्रेनियन पार्लियामेंट है, जिसको बोला जाता है वेरखोवना राडा, इसने 20 जून को बिल पास, पास किया और काउंसिल ऑफ यूरोप कन्वेंशन, ये जो इस्तानबुल कन्वेंशन है, इसको 20 जून को कर दिया रेटिफाई। इस कन्वेंशन का टारगेट क्या है? Preventing and combating violence against women and domestic violence, मतलब वुमेन के अगेंस्ट डोमेस्टिक वायलेंस और किसी भी प्रकार के वायलेंस को रोकना, इसको इस्तानबुल कन्वेंशन कहा जाता है। अब तक की सबसे फार रीचिंग इंटरनेशनल ट्रीटी बनाई जाती है, जो कि लीगली बाइंडिंग स्टैंडर्ड सेटअप करती है सरकारों के लिए यूरोप में, ताकि वो सरकारें प्रिवेंट कर सके, प्रोटेक्ट कर सके और जेंडर बेस्ड वायलेंस को प्रोसिक्यूट कर सके। ना अगर देखें तो इस्तानबुल कन्वेंशन में जो यूक्रेन की पार्लियामेंट थी ना, यूक्रेन की पार्लियामेंट के 259 मेंबर्स ने इस बिल के फेवर में वोट किया, 8 ने अगेंस्ट वोट किया, 28 ने ब्लैंक वोट किया, 47 ने यहाँ पे एब्सटेन कर लिया। एक्चुअली।
ये जो वॉर है ना, ये इस वॉर के चलते यूक्रेन के पास ज़्यादा कुछ ऑप्शन बचा नहीं है। अभी भी यूक्रेन में एक ऐसा कंजर्वेटिव तबका है जो कि इस पर्टिकुलर कन्वेंशन को रेटिफाई नहीं करना चाहता होगा, but they don't have a choice. देखा जाए तो इस कन्वेंशन को यूक्रेन ने पहली बार साइन किया था 2011 में, बट रेटिफाई नहीं हुआ था। बहुत बार एक्टिविस्ट ने, जो सोशल एक्टिविस्ट होते हैं कंट्री के अंदर, वो डिमांड कर रहे थे कि नहीं भाई कन्वेंशन को रेटिफाई करो, रेटिफाई करो, और गवर्नमेंट बहुत सालों तक चुप रही, एकदम शांत रही, क्योंकि जो रिलीजियस और कंजर्वेटिव ग्रुप्स थे वो नाराज़ थे। रिलीजियस और कंजर्वेटिव ग्रुप्स का बोलना था कि इस इस्तानबुल कन्वेंशन में जो जेंडर नाम के शब्द का मतलब हम उसके अगेंस्ट हैं। मैं आपको बता दूँ, यूक्रेन में भी जो कंजर्वेटिव और रिलीजियस तबका है वो बहुत डोमिनेंट है, उतना लिबरल नहीं है यूक्रेन जितना यूरोप की बाकी कंट्रीज़ है। तो इसीलिए जब तक यूरोप आजाद, सॉरी यूक्रेन आजाद था, ओवरऑल रशिया का खतरा नहीं था, तब तक वो अपने हिसाब से चीजों में डिसीजन लेते थे। लेकिन चूँकि अब रशिया का अटैक हो चुका है, Ukraine is under intense pressure, उनको नाटो की मदद की जरूरत है, यूरोप में ज्वाइनिंग और पार्टनरशिप की जरूरत है, इसलिए यूक्रेन ने यहाँ पे मजबूरी में आके ओवरऑल इस पर्टिकुलर कन्वेंशन को रेटिफाई किया। पिछली बार 2016 में ऐसा लग रहा था कि यूक्रेन कन्वेंशन को रेटिफाई कर देगा, लेकिन ओवरऑल पार्लियामेंट में एक मेजॉरिटी ने इस पर्टिकुलर रेटिफिकेशन के अगेंस्ट, इस्तानबुल कन्वेंशन के अगेंस्ट वोट कर दिया। ओके, अभी तक दुनिया में 11 कंट्रीज ऐसी हैं जिन्होंने यूक्रेन, जिन्होंने इस्तानबुल कन्वेंशन को रेटिफाई नहीं किया था। इसमें से एक थी आपकी यूक्रेन, और यूक्रेन अब कर चुकी। बताइए इंडिया ने क्या इस्तानबुल कन्वेंशन को रेटिफाई किया है? तो जवाब है नहीं, क्योंकि भाई देखिए ये जो इस्तानबुल कन्वेंशन है इसका दूसरा नाम क्या है? इसका दूसरा नाम है Council of Europe Convention on Preventing and Combating Violence Against Women and Domestic Violence. मतलब यूरोप के इलाके में जो कंट्रीज आती हैं उनके ऊपर ये पर्टिकुलरली लागू होता है। और सबसे खास बात यहाँ पे ये है कि किसी कंट्री को अगर यूरोप का मेंबर बनना है तो भी इस पर्टिकुलर कन्वेंशन को साइन करना जरूरी है। और चूँकि अभी रिसेंटली ये सब बातें होने की यार यूक्रेन यूरोप का मेंबर बनना चाहता है, तो इस कंटेक्स्ट में इस्तानबुल कन्वेंशन का रेटिफिकेशन यूक्रेन के लिए इंपॉर्टेंस रखता है। तो अब टेक्निकली जो यूक्रेन की सरकार है ये लीगली लायबल है, आंसर है, आंसरेबल है कि हाँ भाई अगर वुमेन के खिलाफ डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है तो इस्तानबुल कन्वेंशन के हिसाब से उसको डील किया जाएगा, यूक्रेन के डोमेस्टिक लॉ को भी यहाँ पे अमेंड किया जाएगा अकॉर्डिंग टू इस्तानबुल कन्वेंशन। जब सबसे खास बात यहाँ पे ये है कि वुमेन सच में जेंडर बेस्ड वायलेंस की तरफ वल्नरेबल है यूक्रेन के अंदर। रशिया के साथ ऑलमोस्ट एक आठ ईयर वॉर चल रहा है। 2014 में जब क्रीमियन पेनिनसुला को कब्जा लिया था रशिया ने, उसके बाद से Ukrainians are literally at war with Russia, बहुत ही गंदे रिलेशन हो गए। और अब तो रिसेंटली जब रशियन ट्रूप्स ने अटैक किया तो जिस जिस इलाके पे रशियन ट्रूप्स पहुँचते थे, वहाँ पे वुमेन को मॉलेस्ट करते थे, परेशान करते थे, रेप्स करते थे, इस प्रकार की खबर निकल के आई। और ये चीज़ बिल्कुल क्लियर हो गई, जब बूचा से रशियन फोर्सेस ने विड्रॉ किया, तब खबर निकल के आई कि एक बेसमेंट में 20 वुमेन्स और गर्ल्स को असॉल्ट किया गया, रेप किया गया, इसमें से नाइन तो प्रेग्नेंट हो गए। रशिया ने बोल दिया कि हमारे फोर्सेस ने ऐसा कुछ नहीं किया है, बट आप हम सबको पता है कि जब जंग के माहौल बनते हैं, ऐसा होता है। कभी रिसेंटली ही पाकिस्तान की पंजाब प्रोविंस में रेप इमरजेंसी डिक्लेयर की गई है। तो बेसिकली रेप एक ऐसा टूल है जिसको हमेशा ही जंगों में इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये जो पैटर्नलिस्टिक कल्चर रहा है ना, मेल डोमिनेटेड कल्चर रहा है, इस मेल डोमिनेटेड कल्चर में क्या है कि आदमियों को लगता है कि अगर औरतें उनके अगेंस्ट बोल देंगी तो इनको दबा दो। दबाने का एक मेथोडोलॉजी यहाँ पे ये रेप के फॉर्म में अपनाते हैं, ठीक है। तो सिर्फ़ ये एशियन कल्चर में नहीं, ये आपके यूरोपियन और रशियन कल्चर में भी ऐसा ही है। मतलब वुमेन को दबाने के लिए क्या है कि उसका रेप कर दो। तो ऑब्वियस ही बात है, इस प्रकार की दकियानूसी और विकृत मानसिकता यहाँ पे रखी जाती है। और यूक्रेन में भी जो औरतें हैं उनको काफ़ी झेलना पड़ा है रशियन अथॉरिटीज के चलते, रशियन असॉल्ट के चलते। तो जब ये इस्तानबुल कन्वेंशन यूक्रेन ने साइन किया तो अब कम से कम ये हो जाएगा कि जिन औरतों के अगेंस्ट भी अत्याचार हुआ है, उनको कम से कम कुछ लीगल हेल्प मिलेगी यूक्रेन की सरकार की तरफ़ से, ठीक है ना। उनको आप कह लो रिहेबिलिटेट किया जाएगा, उनको काउंसिल किया जाएगा, उनको प्रॉपर जगहों पे सेटल किया जाएगा। ओवरऑल जेंडर बेस्ड वायलेंस से जो भी वुमेन गुजरी है उसको कुछ ना कुछ राइट्स, कुछ ना कुछ आप कह लो सुविधाएँ दी जाएँगी यूक्रेन के अंदर। लेकिन इसके ऊपर सवाल ये उठाया जा रहा है क्योंकि यूक्रेन एक वॉर अफेक्टेड कंट्रीज़ है, तो इस्तानबुल कन्वेंशन के रिकमेंडेशन को इंप्लीमेंट करने के लिए पैसा चाहिए, जो कि अभी के लिए यूक्रेन के पास है नहीं, जो कि यूक्रेन बहुत हद तक वॉर के थ्रू अफेक्ट हो चुका है। अच्छा, जो वुमेन राइट एक्टिविस्ट हैं यूक्रेन के अंदर, वो बहुत लंबे समय से इस बात की डिमांड कर रही है कि भाई जेंडर बेस्ड वायलेंस के अगेंस्ट जो आपके नियम कानून है इसको थोड़े और स्ट्रांग करो। अगर आप देखो तो डोमेस्टिक वायलेंस को एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफेंस माना गया यूक्रेन के अंदर सिंस 2003, लेकिन इसकी सजा क्या होती थी? या तो पंद्रह दिन तक की जेल हो जाएगी, या आपको साठ घंटे का कम्युनिटी वर्क करना है, या आपको एक फाइन देना है। 2019 में सिस्टमैटिक डोमेस्टिक वायलेंस को क्रिमिनलाइज किया गया यूक्रेन के अंदर, लेकिन ये क्रिमिनलाइजेशन आपके ऊपर तब लागू होगा जब तक जब आपने एक साल में तीन बार डोमेस्टिक ऑफेंस किया है। तो अगर आपने एक बार या दो बार किया है तो ठीक है, एक दो बार आप वाइफ को मारो चलेगा, तीन बार मारोगे तो आपके खिलाफ डोमेस्टिक वायलेंस का वो एक्ट लगेगा। तो कहीं ना कहीं यूक्रेन के जो डोमेस्टिक वायलेंस के जो लॉस थे ना, वो डिस्क्रिमिनेटरी थी वुमेन की तरफ़, वो बहुत ज़्यादा मेल डोमिनेंट थे। फेयर प्रोसिक्यूशन नहीं हो सकता था अगर सच में वुमेन को मारा पीटा गया। इसको अब यहाँ पे बदला गया है। इस कन्वेंशन के रेटिफिकेशन के साथ यूक्रेन के अंदर बहुत से क्राइम्स बिल्कुल आप कह लो इलीगल हो जाएँगे। Psychological abuse, stalking, forced marriage, physical and sexual abuse, post abortion sterilization, इसके साथ साथ और बहुत सी चीजों को यूक्रेन अब अपने डोमेस्टिक लॉ में इम्बाइब करेगा according to the provisions of Istanbul convention. और ये बहुत ज्यादा जरूरी है, सिर्फ इसलिए नहीं जेंडर बेस्ड वायलेंस को रोकने के लिए, इसलिए भी क्योंकि यूक्रेन का टारगेट है कि वो यूरोपियन यूनियन में मिलना चाहता है। और बेसिकली यूरोपियन यूनियन में मिलने के लिए एक बड़ी कंडीशन ये है कि आप जेंडर बेस्ड वायलेंस को टैकल करो, और जेंडर बेस्ड वायलेंस को टैकल करने के लिए यहाँ पे यूक्रेन ने ज्वाइन कर लिया है इस्तानबुल कन्वेंशन। तो यूक्रेन ने अपने एक्शंस के थ्रू ये डिमॉन्स्ट्रेट किया है कि वो यूरोपियन लेजिस्लेशन और वैल्यूज को मानता है, इस्तानबुल कन्वेंशन को रेटिफाई करके। तो इससे अब आप कह सकते हो कि यूक्रेन की जो कैंडिडेट सीट थी ना ये यूरोप के लिए, इसको नीदरलैंड्स और स्वीडन ने भी एक्सेप्टेबिलिटी दे दी है। नीदरलैंड्स और स्वीडन पहले नहीं चाहते थे कि यूक्रेन यूरोप का मेंबर बने, बट जब से इस्तानबुल कन्वेंशन साइन हुआ तब से नीदरलैंड्स और स्वीडन भी सपोर्ट में नजर आ रहे हैं। अभी रिसेंटली खबर निकल के ये भी आ रही कि यूक्रेन और मोल्दोवा दोनों को ही कैंडिडेट स्टेटस यूरोप का दे दिया गया। और कहीं ना कहीं यूक्रेन के इस्तानबुल कन्वेंशन को साइन करने से, रेटिफाई करने से बहुत सारे इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन ने इस स्टेप की तारीफ की है। United Nations Human Rights Council की बात कर लीजिए, European Union Commission on Human Rights की बात कर लीजिए, इन सबने बोला है कि यूक्रेन का ये स्टेप एक रेवोल्यूशनरी स्टेप है, जेंडर बेस्ड वायलेंस को रोकने के लिए अपने आप में एक बड़ा स्टेप है। हाँ, ओवरऑल यूक्रेन के पास इस समय पे फाइनेंशियल कैपेबिलिटी लिमिटेड है वॉर की वजह से, तो किस हद तक ग्राउंड लेवल पे यूक्रेन रिसोर्सेस को एलोकेट कर पाएगा जेंडर बेस्ड वायलेंस को रोकने के लिए, ये देखना अभी बाकी है। आकांक्षा खुल्लर मैम ने इस आर्टिकल को लिखा है। फिर भाई ये जो अग्निपथ से रिलेटेड आर्टिकल है इसको मैं स्किप कर रहा हूं, पढ़ लीजिएगा। अग्निवीर के बारे में हम लोग काफी बातें ऑलरेडी कर चुके हैं, इसमें ये है, इसमें वो है, हर जगह पे हमने ये सुनी होगी, कोई बहुत अलग पॉइंट यहाँ नहीं है। फिर the problems plaguing the thermal power generators, ये एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। ये एक्चुअली में हमको बता रहा है कि इस समय पे थर्मल पावर जनरेशन को लेके हमारे सामने क्या-क्या प्रॉब्लम्स खड़ी है। देखिए 10 जून को इंडिया की जो पावर डिमांड थी वो 211 मेगावाट पे पहुंच गई। Coal shortage बहुत ज्यादा था और पावर डिमांड ज्यादा थी। अच्छा 10 जून, अभी ये इस बार की गर्मियों में पावर डिमांड ज्यादा क्यों है? एक तो स्कॉर्चिंग हीट, खतरनाक हीट वेव आई थी, गर्मी बहुत थी, तो लोग ज्यादा एसी, पंखा, कूलर वगैरह चला रहे थे। दूसरा, जो पैंडेमिक का लॉकडाउन था वो पूरी दुनिया भर में खुल रहा था, लोगों का ट्रेवल बढ़ रहा था, लोगों की डिमांड बढ़ रही थी, थोड़ी बहुत लोगों की कमाई बढ़ी तो चीजें ज्यादा खरीद रहे हैं, तो पावर डिमांड इसकी वजह से भी बढ़ी। समझ गए आप बात को? तो पावर डिमांड इकोनॉमी रिकवर कर रही थी इसकी वजह से बढ़ी, और हीट वेव आ गई थी, टेम्परेचर बढ़ रहा था इसकी वजह से बढ़ी। इसके चलते अगर आप देखोगे तो प्रतिदिन में 200 मेगावाट से ज्यादा की पावर डिमांड हमको देखने को मिली। रिकॉर्ड हाई थी 10 जून को 211 मेगावाट, लेकिन 200 मेगावाट का जो आप कह लो अपर ब्रैकेट है, इसको लगातार हम लोगों ने कई दिन पे क्रॉस किया। मतलब एकदम से पावर डिमांड यहाँ पे बढ़ी और पावर इतनी थी नहीं, तो बहुत जगहों पे इलेक्ट्रिसिटी कट्स देखने को मिले, यूपी में और बहुत सी जगहों पे। मुंबई में तो उतना इलेक्ट्रिसिटी कट हुए नहीं, चूंकि एक इंडस्ट्रियल इलाका है, इकोनॉमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है मुंबई जैसी जगह है। मैं मुंबई में रहता हूँ इसलिए यहाँ तो इतने इलेक्ट्रिसिटी कट्स नहीं हुए, लेकिन यूपी, बिहार और देश के बहुत से हिस्सों में बहुत इलेक्ट्रिसिटी कट्स हुए हैं।
अब यहाँ पे अगर आप देखो तो मिनिस्ट्री ऑफ़ पावर एक्शन में आ गई। मिनिस्ट्री ऑफ़ पावर को लगा कि भाई यहाँ तो बवाल हो जाएगा। तो मिनिस्ट्री ऑफ़ पावर एक्शन में आने के बाद उसने क्या किया? देखो, इलेक्ट्रिसिटी की कमी इसलिए पड़ रही थी क्योंकि जो जेनकोस थे, जो कोल प्रोड्यूसिंग पावर स्टेशन थे, थर्मल पावर स्टेशन थे, इनके पास कोयला नहीं था। और कोयला यहाँ पे रॉ मटेरियल फ्यूल की तरह काम करता है। तो कोयले की कमी को पूरा करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ़ पावर ने जो थर्मल पावर स्टेशन है, इनको परमिशन दी कि ठीक है भाई, अपनी रिक्वायरमेंट का 10 परसेंट तुम इंपोर्ट कर सकते हो। तो अपनी टोटल रिक्वायरमेंट का 10 परसेंट इंपोर्ट करने की परमिशन दी गई। लेकिन ओवरऑल 10 परसेंट भी इंपोर्ट नहीं हो रहा, मैं थोड़ी देर में आपको समझाता हूँ। अगर आप इस पर्टिकुलर फिगर को देखो तो ये है 2018-19, ये 19-20, ये 20-21। इन तीन सालों में जो कोयले का प्रोडक्शन है इंडिया के अंदर वो काफ़ी हद तक स्टैगनेंट रहा है। डोमेस्टिक कोल प्रोडक्शन की बात हो रही है यहाँ पे। डोमेस्टिक कोल प्रोडक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोग डोमेस्टिकली इंडिया के अंदर जो भी कोल प्रोड्यूस हो रहे हैं उससे इलेक्ट्रिसिटी पैदा कर रहे हैं। लेकिन डोमेस्टिक कोल प्रोडक्शन 18 19 19 20 और 20 21 इसमें स्टैगनेंट रहा है, बहुत बढ़ा नहीं है। लेकिन एकदम से देखिए तो 2021-22 में हमारा डोमेस्टिक कोल प्रोडक्शन बढ़ा है। उसकी वजह क्या है? वजह यह है कि भाई देखिए इंटरनेशनल मार्केट में जो कोल के दाम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। अगर इस पर्टिकुलर फिगर को देखो तो रुपीस पर टन में आपको नज़र आ जाएगा कहाँ 2013-14 में पाँच हज़ार रुपये पर टन मिल रहा था कोयला, और कहाँ आप देखो 2021-22 में ये ऑलमोस्ट ग्यारह हज़ार रुपये पर टन को टच कर रहा है। सौ परसेंट से भी ज़्यादा का इंक्रीज है भाई, इतना महँगा कोयला इंटरनेशनल मार्केट में कौन ही खरीदेगा। और वहीं पे आप डोमेस्टिक प्राइस देखें इंडिया के अंदर तो ये दो हज़ार रुपीस पर टन से भी नीचे चल रहे हैं। तो इंटरनेशनल मार्केट में अगर कोयला इतना महँगा मिलेगा तो कौन ही खरीदेगा। और इसीलिए यहाँ पे एक पर्टिकुलर जो चार्ट टू है वो आपको क्या बता रहा है कि फाइनेंशियल ईयर 2017 में हमने 46.3 मिलियन टन कोयला इंपोर्ट किया था, लेकिन फाइनेंशियल ईयर 2022 आते आते हमने केवल 18.89 मिलियन टन कोयला इंपोर्ट किया। क्योंकि कोयला इंपोर्ट कैसे करोगे, कोयला के दाम सर चढ़ के बोल रहे हैं, इतना महँगा कोयला कोई भी इंपोर्ट नहीं करना चाहेगा। क्योंकि इतना महँगा कोयला जब आप इंपोर्ट करोगे तो ऑब्वियस सी बात है आपका जो खर्चा है इस कोयले के इंपोर्ट का वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो जो पावर की कॉस्ट है वो भी बहुत ज़्यादा हो जाएगी। इंडिया की बात की जाए तो India is the second largest producer of coal, और हमारे रिजर्व्स इतने हैं कि हम अपने डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए 100 साल तक अपना कंजम्पशन मीट कर सकते हैं अपने कोयले की खदान से, रिजर्व इतने हैं। लेकिन रिजर्व ज़्यादा मतलब होने का ये नहीं कि हम माइनिंग ज़्यादा कर रहे हैं। माइनिंग ज़्यादा करने के लिए लैंड क्लियरेंस चाहिए, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी चाहिए। अक्सर कर आप देखो तो एनजीटी सुप्रीम कोर्ट में ये जो एनवायरमेंटल ग्रुप्स हैं वो जाके पिटीशन डाल देते हैं कि भाई यहाँ माइनिंग मत करो, हमारी लोकल इकोलॉजी को नुकसान पहुँचता है। इंडिया में बहुत आबादी है, तो जहाँ पे भी कोयले की माइनिंग होगी कुछ लोगों को हटाना पड़ेगा, जंगल वंगल साफ करने पड़ेंगे, तो फिर वो एनवायरमेंटल फैक्टर आ जाता है और प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है।
समझ गए भाई? तो भाई कहीं ना कहीं अगर आप देखो तो मिनिस्ट्री ऑफ़ पावर पूरी कोशिश कर रही है कि जो डिमांड सप्लाई गैप है इसको कम करने की कोशिश की जाए। ये जो कोयले की डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम है, सप्लाई तो है बट बहुत महँगी है। डोमेस्टिक सप्लाई उतनी आ नहीं रही और इंटरनेशनल सप्लाई बहुत महँगी है। इनफैक्ट अगर आप देखो तो एक प्रेस रिलीज़ आया तो 27 मई को, जिसमें भी मिनिस्ट्री ऑफ़ पावर ने यह बोला कि अभी भी एक सप्लाई गैप है, रिक्वायरमेंट कोल की ज़्यादा है और सप्लाई कम है। ओके, फाइनेंशियल ईयर 2020 तक क्या था कि भाई हमारे डोमेस्टिक सेक्टर से पावर सेक्टर की, मतलब हमारे डोमेस्टिक कोल सेक्टर से पावर सेक्टर की 90 परसेंट रिक्वायरमेंट पूरी होती थी। मतलब कि ओवरऑल अगर हम फाइनेंशियल ईयर 2020 की बात कर रहा हूँ, अगर 100 किलो कोयला इस्तेमाल कर रही हैं हमारी पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़, तो 90 किलो कोयला तो डोमेस्टिकली आ रहा है, मतलब इंडिया के अंदर प्रोड्यूस किया हुआ कोयला आ रहा है, और 10 परसेंट तक हम बाहर से इंपोर्ट कर लेते थे। लेकिन फाइनेंशियल ईयर 2022 आते आते इंपोर्ट के ऊपर डिपेंडेंस कम हो, जो इंपोर्ट के ऊपर डिपेंडेंस 10 परसेंट थी इन फाइनेंशियल ईयर 2020, वो फाइनेंशियल ईयर 2022 तक आते आते 3.8 परसेंट हो गई। और होनी है ना, क्यों कोयला इंपोर्ट करेंगे हम लोग जब कोयला इंटरनेशनल मार्केट में पाँच से छह गुना महँगा मिल रहा है। आप सोचिए, डोमेस्टिक मार्केट में जिस रेट पे कोयला मिल रहा है उससे पाँच से छह गुना ज़्यादा कीमत पे इंटरनेशनल मार्केट में मिल रहा है, तो कोई पागल ही होगा डोमेस्टिक पावर प्लांट प्रोड्यूसर जो इंटरनेशनल मार्केट से खरीदेगा। फिर यहाँ पे आपको चार्ट फाइव नज़र आ रहा है। चार्ट फाइव देखिए, क्या है, जब कोयला महँगा है तो कोयला महँगा होगा तो जो पावर जनरेशन होगी वो महँगी होगी। पावर जनरेशन फिर पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ को बेचेगा और पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ लोगों तक पहुंचाएँगी। पूरी चेन है। एक तो होता है कोल सप्लाई करने वाले, कोल सप्लाई करने वाले थर्मल पावर स्टेशन को कोल देंगे, थर्मल पावर स्टेशन फिर अपनी पावर बेचेगा किसको, पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी को। पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी में क्या आता है, तो भाई power grid corporation of India limited होगा केंद्र की सरकार में, बीएसईएस, टाटा पावर, इस प्रकार की बहुत सी कंपनीज़ हैं। उत्तर प्रदेश में चला जाए तो Uttar Pradesh power corporation limited. तो इस प्रकार की पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ के पास पावर जाती है और फिर ये रिटेल और आप कह लो बिज़नेस कंज्यूमर्स तक पावर को पहुंचाते हैं। तो ये जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़, इनको सबसे वीक लिंक माना गया है, इनके लॉसेस बहुत ज़्यादा हैं। ये फिगर है 2020 का, तमिलनाडु के लॉसेस पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी में माइनस मतलब निन्यानवे हज़ार करोड़ थे। राजस्थान में छियासी हज़ार करोड़ का नुकसान था पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी को, उत्तर प्रदेश में पिचासी हज़ार, मध्य प्रदेश में बावन हज़ार, तेलंगाना में फोर्टी टू थाउज़ेंड, आंध्र प्रदेश में twenty nine thousand, Haryana twenty eight thousand, Maharashtra twenty five thousand, Bihar fifteen thousand, Kerala twelve thousand. केवल एक स्टेट फ़ायदे में था गुजरात, one thousand three hundred and thirty six, एक मेजर स्टेट मैं कहूँगा। तो ओवरऑल महँगाई के चलते ये जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ हैं ये और अनसस्टेनेबल हो जाएँगी, ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है।
और कहीं ना कहीं जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन के रेट्स होते हैं ना स्टेट में, उनका एक पॉलिटिकल एलिमेंट होता है। कोई भी राज्य की सरकार जब इलेक्शन वगैरह लड़ती तो वो बोलती कि हम बिजली इतनी सस्ती कर देंगे। जैसे दिल्ली में देखो अरविंद केजरीवाल का सबसे बड़ा वो क्या है कि भैया शुरू की 200 यूनिट तक की बिजली फ्री। अभी वो बिजली पैदा करने में तो पैसा लग रहा है ना, तो आपके रेवेन्यू से जा रहा है। तो क्या होता है कि ये जो बिजली में इलेक्ट्रिसिटी देती है अलग अलग राज्य सरकारें, वो कभी कभी बहुत भारी पड़ जाता है एक्सचेकर के ऊपर। और बहुत सी राज्य सरकारें बिजली का टैरिफ नहीं बढ़ाना चाहती, क्योंकि इससे उनको पॉलिटिकली वोट गेन करना मुश्किल हो जाता है। तो समय समय बहुत सी राज्य, जैसे महाराष्ट्र की बात करिए, महाराष्ट्र में भाई बिजली का बिल प्रॉपर तरीके से भरा जाता है। मैं मुंबई में रहता हूँ, जितना आपने बिजली भरी है प्रॉपर मीटर तुरंत, भाई दो दिन भी लेट हुआ आपका कनेक्शन कट जाएँगे यहाँ पे। पर उत्तर प्रदेश वगैरह बिहार में ऐसा नहीं है, ठीक है ना। थोड़ा लेट बिजली का बिल दो और ओवरऑल बिजली का बिल ज्यादा, एक लिमिट से ज्यादा यूनिट क्रॉस मत बढ़ाओ, ये सब चीजें वहाँ पे चलती हैं। तो इस कंटेक्स्ट में यहाँ पे ये जो ओवरऑल पावर क्राइसिस चल रही है, इसमें सबसे जरूरी है कि सरकार अप्रोप्रिएट इंतजामात करे। भाई अमाउंट ऑफ Coal कम नहीं पड़ना चाहिए पावर स्टेशन के लिए। जो भी हमारी डोमेस्टिक माइंस हैं वहाँ से कोयले की जो एक्सकवेशन है इसको बहुत तेजी से बढ़ाने की जरूरत है, लेकिन उसको बढ़ाने में भी फिर एक एनवायरमेंटल एंगल आ जाता है, ओवरऑल एनवायरमेंट सस्टेनेबिलिटी पे बात होने लगती है, एनजीटी और सुप्रीम कोर्ट जैसी जगहों पे केस फाइल हो जाते हैं। तो सरकार का काम भी काफी मुश्किल है। सरकार बाहर से मंगाए तो महँगी, फिर एक यूनिट दस पंद्रह रुपए की मिलेगी, हम खरीद नहीं पाएँगे। इंडिया के अंदर से माइनिंग करे तो जहाँ पे माइनिंग हो रही है वहाँ पे रहने वाले लोग धरना प्रदर्शन करते हैं। तो एक्चुअली में जो इश्यूज हैं ये बहुत प्रिकैरियस हैं। ये इश्यूज उतने नहीं होते अगर हमारी आबादी थोड़ी स्ट्रीमलाइन होती, पर हमारी आबादी इतनी ज्यादा हो गई है कि हैंडल करना चीजें मुश्किल हो रही हैं। फिर बात करती है tiger by the tail on the rebellion in the Shiv Sena. तो भाई शिवसेना के रेबेलियन के ऊपर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी। एकनाथ शिंदे की लीडरशिप में बहुत सारे शिवसेना के जो एमएलएज हैं, लेजिस्लेटर्स हैं, वो रेबल कैंप में जा चुके हैं और ये महाराष्ट्र चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे को अब सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। ये जो महाविकास अघाड़ी की सरकार बनी है शिवसेना कांग्रेस और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी की, ये अब क्लियर कट यहाँ पे टूटती नजर आ रही है। नो डाउट कांग्रेस और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी ने बोला है कि हम ठाकरे जी के साथ खड़े हैं, लेकिन ठाकरे जी इस समय पे प्रॉब्लम में इसलिए हैं क्योंकि जो बाकी इनके पॉलिटिकल पार्टी के जो एमएलएज है ना, वो खुद ठाकरे जी के अगेंस्ट खड़े हुए हैं। यहाँ पे एक आइडियोलॉजिकल क्लैश बताया जा रहा है। ये जो मिस्टर एकनाथ शिंदे हैं, ये काफी बड़े लीडर हैं आपके शिवसेना के अंदर, छोटे मोटे लीडर नहीं है। ठाकरे फैमिली के बाद अगर शिवसेना के अंदर किसी की सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस थी वो एकनाथ शिंदे की थी। अब एकनाथ शिंदे का ये बोलना है कि भाई जो आइडियोलॉजिकल आप कह लो मूरिंग्स थी वो डिफरेंस हो गई है। एक्चुअली में शिवसेना हिंदुत्व आइडियोलॉजी पे चलती है, लेकिन एनसीपी और कांग्रेस उतनी हिंदुत्व आइडियोलॉजी पे नहीं चलती। इसलिए पहले शिवसेना का जो अलायंस था वो बीजेपी के साथ था, अब वो अलायंस टूट गया 2019 के लगभग।
2019 में सारा बवाल हुआ था, पहले देवेंद्र फडणवीस जी की सरकार थी, फिर 2019 में इलेक्शन हुए, एकदम से बीजेपी लेड देवेंद्र फडणवीस की सरकार बना दी गई, लेकिन इस बात पर शिवसेना नाराज़ हो गई, सरकार गिरी और फिर शिवसेना नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस पार्टी ने यहाँ पे अपना गठबंधन कर लिया। तो अब ये देखा जा रहा है कि बहुत सारे जो रेबल शिवसेना एमएलए हैं पहले गुजरात गए, फिर आसाम में गुवाहाटी में गए और बैक एंड से सब ये बोल रहे हैं कि बीजेपी सब कुछ कर रही है। बीजेपी बोल रही है हम कुछ नहीं कर रहे। सामने कौन है? एकनाथ शिंदे साहब। एकनाथ शिंदे साहब का ये बोलना है कि बीजेपी के साथ जो हमारा अलायंस है उसको फिर से चलाओ। आपने नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस के साथ अलायंस करके हमारे हिंदुत्व के एजेंडा को तोड़ दिया। उद्धव ठाकरे साहब बोल रहे हैं कि नहीं भाई ऐसा नहीं है, हमने कोई हिंदुत्व के एजेंडा को नहीं तोड़ा है, हम उसको फॉलो करते हैं। और उद्धव ठाकरे साहब एमएलए के प्रति एक इमोशनल अपील जारी कर रहे हैं कि वापस आ जाइए, इस प्रकार से आपस में लड़ाई ठीक नहीं है। लेकिन ये इमोशनल अपील ज़्यादा किसी के ऊपर असर नहीं डाल रही है, ऐसा पता चल रहा है। प्लस ओवरऑल ऐसा भी बोला गया है कि जो शिवसेना के लीडर्स थे, खुद चीफ मिनिस्टर और उनके जो सन और मिनिस्टर आदित्य ठाकरे, ये इनएक्सेसिबल थे लोगों के प्रति। जो शिवसेना के बाकी लेजिस्लेटर की जो प्रॉब्लम्स थी उसके ऊपर ये लोग ज़्यादा ध्यान वगैरह नहीं दे रहे थे। तो इस बात को लेके भी जो बाकी पार्टी एमएलए थे वो नाराज़ थे और जैसे ही एकनाथ शिंदे साइड हुए, वैसे बहुत सारे एमएलए एकनाथ शिंदे की तरफ़ चले गए। इससे क्या पता चलता है? इससे पता चलता है कि कहीं ना कहीं शिवसेना के कैंप में लीडरशिप के प्रति एक द्वेष की भावना थी। और रही बात एकनाथ शिंदे जी की, तो एकनाथ शिंदे जी भी काफ़ी पॉपुलर हैं शिवसेना के अंदर। बहुत हद तक ये लोगों के लिए एक्सेसिबल है, बाकी पार्टी मेंबर्स के लिए एक्सेसिबल है। मुंबई के आसपास की जो दो डिस्ट्रिक्ट्स हैं इसमें एकनाथ शिंदे जी को काफ़ी माना जाता है। छह म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन और बहुत सारी स्मॉलर लोकल बॉडीज में इनकी चलती है। तो शिवसेना की इंटरनल पॉलिटिकल अरेंजमेंट्स में ऐसा लगा होगा एकनाथ शिंदे को कि हाँ भाई उनको साइडलाइन किया जा रहा है। तो मौके का इंतज़ार कर रहे हैं, तो सही मौका देख के वो यहाँ पे साइड हो चुके हैं। अब साइड होके वो एक्चुअली में करेंगे क्या, इस बारे में अभी बहुत क्लियर कट जानकारी है नहीं। वो बीजेपी ज्वाइन करेंगे या फिर वो शिवसेना को लगातार फोर्स करेंगे कि आप बीजेपी के साथ गठबंधन कर दो, अभी चीज़ें क्लियर है नहीं। अभी रेबल आप कह लो पार्टी कैंप में बैठे हुए एकनाथ शिंदे और उनके साथ लगभग तैतीस चौंतीस एमएलए हैं। तो अभी के लिए शिवसेना के अंदर ही जो उद्धव ठाकरे साहब हैं, इनकी पोजीशन काफ़ी कमज़ोर पड़ चुकी है। Let's see आगे क्या होने वाला। प्लस कोलंबिया के अंदर पहला लेफ्टिस्ट प्रेसिडेंट। नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ कोलंबिया के साथ बॉर्डर लगाने वाली, लैंड बॉर्डर लगाने वाली कौन कौन सी कंट्रीज़ है। तो देखिए कोलंबिया की अगर बात की जाए तो कोलंबिया में फॉर्मर गोरिल्ला जिनका नाम है Gustavo petro, ये प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस जीत चुके हैं, ये प्रेसिडेंट बन चुके हैं। अपने आप में साउथ अमेरिकन कंट्री कोलंबिया में एक बहुत बड़ी जीत है। देखिए कोलंबिया की बात की जाए ना तो कोलंबिया सिविल वॉर से इफ़ेक्ट हो चुका है पहले, कोलंबिया ड्रग वॉर से इफ़ेक्ट हो चुका है पहले, कार्टेल चला करते थे कोलंबिया में, पाब्लो एस्कोबार, मेडलिन कार्टेल, ठीक है ना, काली कार्टेल, ये सब कार्टेल्स चलाते थे। अलग अलग जगहों पे ये अपने ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को मेंटेन करते थे और पूरा एडमिनिस्ट्रेशन इंटरनली अपने हिसाब से चलाते थे। कुछ नहीं समझते थे पुलिस को और आर्मी को, पुलिस आर्मियों पे गोली चलाने लगते थे ये लोग।
तो ये जो ड्रग लॉर्ड्स थे, इनकी पहले बहुत चलती थी, आज भी चलती थी, बट आज पहले जितनी नहीं चलती है। ठीक है, एक समय पे तो पैब्लो एस्कोबार के ऊपर यूएस की सरकार पीछे पड़ गई थी, सोचिए इतने ताकतवर थे ड्रग लॉर्ड्स। तो एक तो ड्रग लॉर्ड्स, दूसरा एक ऑर्गेनाइजेशन था कोलंबिया के अंदर एफ़ ए आर सी, जिसका फुल फॉर्म था revolutionary armed forces of Colombia. ये एक मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट ग्रुप था और मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट ग्रुप कहीं ना कहीं वायलेंस की आइडियोलॉजी पे काम करता है। तो इस फार्क ग्रुप ने भी कहीं ना कहीं कोलंबिया की सरकार के साथ, आर्मी के साथ एक आर्म्ड rebellion लड़ा है अपने मार्क्सिस्ट एजेंडा को प्रमोट करने के लिए। तो एक समय पे तो कोलंबिया ऐसा हो गया था कि भैया जंग की ज़मीन बन गई थी, इंटरनल वॉर्स इतने थे कि लोग बिल्कुल दुखी हो रखे थे कोलंबिया के अंदर। लेकिन फाइनली आप देखोगे तो डिकेड लॉन्ग सिविल वॉर के बाद फाइनली 2016 में फार्क के बीच में, यानी revolutionary armed forces of Colombia और जो कोलंबिया की सरकार थी उसके बीच में एक पीस एग्रीमेंट हुआ और यहाँ पे जो फार्क नाम की पार्टी थी वो लेफ्टिस्ट पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हो गई। उन्होंने बोला कि ठीक है भाई, हम वॉयलेंस को यहाँ पे छोड़ रहे हैं, अब हम प्रॉपर इलेक्शन लड़के अपनी लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी के बेसिस पे जीतने की कोशिश करेंगे, लोगों के लिए काम करेंगे। मतलब प्रॉपर डेमोक्रेसी बनने की तरफ़ बढ़ा कौन? कोलंबिया। पहले जब ये पागलों की तरह लड़ रहे थे सरकार से, बहुत लोगों की जाने जा रही थी, सिक्योरिटी फोर्सेस की जाने जा रही थी, इवन फार्क मेंबर्स की जाने जा रही थी, फाइनली चीजें थोड़ी सॉर्ट आउट हुई। अब उसी गोरिल्ला फैक्शन का, उसी लेफ्टिस्ट फैक्शन का एक इंडिविजुअल Gustavo petro यहाँ पे प्रेसिडेंट बन गया। ओके, और अपने आप में एक बड़ी बात है, क्योंकि क्या है, साउथ अमेरिका में एक लेफ्टिस्ट प्रेसिडेंट बनना अपने आप में बड़ी बात है। अर्ली 2000 में जो लेफ्टिस्ट कैंडिडेट्स थे उनको सपोर्ट जरूर मिला था, लेकिन ओवरऑल कभी भी लेफ्टिस्ट पूरी तरीके से पावर में नहीं आए। जो राइटिस्ट तबका है कोलंबिया के अंदर या जो सेंट्रिस्ट तबका है, आप बोलोगे सर लेफ्टिस्ट तबके में कौन आता है? तो लेफ्टिस्ट तबके में जो ड्रग लॉर्ड्स हैं वो आ जाते हैं, लेफ्टिस्ट तबके में जो मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट सोशलिस्ट विचारधारा वाले लोग हैं वो आ जाते हैं, ठीक है ना। अभी भी कंजर्वेटिव, राइटिस्ट, सेंट्रलिस्ट ये कंट्री की पॉलिटिक्स में इंपॉर्टेंस रखते हैं। प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में डेफिनेटली संडे वाले इलेक्शन में पचास दशमलव चार परसेंट वो Gustavo petro को मिले और अपोजिशन में रोडोल्फो हर्नांडेज थे, इनको 47.3 परसेंट वोट मिले। तो अभी के लिए एक लेफ्टिस्ट प्रेसिडेंट यहाँ पे बन गया। अब खास बात यहाँ पे यह कि ऐसा क्या बोला Gustavo petro ने कि लोगों ने इसको लीडर बना दिया। देखिए इसने बड़ी इंपॉर्टेंट बात बोली, इसने बोला कि ये डेमोक्रेटाइज करेगा लैंड को। जो भी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किए थे कोलंबिया ने, जिससे कोलंबियन फार्मर्स की जमीन के ऊपर किसी और का क्लेम आ रहा था, कोलंबियन फार्मर्स के हाथ से उनकी जमीन आ रही थी, वो सारे के सारे जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स हैं उनको हटा देंगे हम, रीनिगोशिएट करेंगे, कोलंबियन फार्मर्स को उनकी जमीन दिलाएँगे। कंट्री में बहुत सारे सोशल सिक्योरिटी मेजर्स लागू किए जाएँगे। कोलंबिया में एक बड़ी आबादी गरीब है, उन गरीबों तक पैसा पहुंचाना, रिच लोगों के ऊपर और टैक्स लगाना, कोलंबिया का जो डिपेंडेंस है फॉसिल फ्यूल के ऊपर इसको कम करना, क्योंकि कोलंबिया के अंदर एनुअल इन्फ्लेशन 10 परसेंट है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट 20 परसेंट है, पॉवर्टी रेट 40 परसेंट है। तो कहीं ना कहीं इन सब चीजों को टैकल करने के लिए बहुत सारे वेलफेयर मेजर्स की जरूरत है। और जो लेफ्टिस्ट तबके का प्रेसिडेंट है वो क्या बोलेगा कि मैं वेलफेयर भी वेलफेयर मेजर लेके जाऊंगा। लेफ्टिस्ट समझ लीजिए कि एक प्रकार का कम्युनिज्म का लीडर, हालांकि वो डेमोक्रेटिक तरीके से यहाँ पे इलेक्ट हो रहा है, मतलब वो लोगों के लिए सोशल वेलफेयर मेजर ज्यादा चलाएगा। राइटिस्ट क्या करेगा कि बिजनेसेस को ज्यादा सपोर्ट करेगा, कैपिटलिस्ट आइडियोलॉजी चलेगा, लेकिन लेफ्टिस्ट कैपिटलिस्ट आइडियोलॉजी के अगेंस्ट चलेगा। और वेलफेयर वाली आइडियोलॉजी लोगों को पसंद आती, क्योंकि लोगों को जब सरकार की तरफ सपोर्ट मिलता है तो लोगों के लिए चीजें काफी आसान हो जाती हैं। तो ये ओवरऑल यहाँ पे जीत गए हैं Gustavo petro. अब एक्चुअली में ग्राउंड लेवल पे Gustavo petro कितना कर पाएंगे कितना नहीं कर पाएंगे, ये प्रॉब्लम है, क्योंकि Gustavo petro का जो लेफ्टिस्ट ब्लॉक है ना, जो 188 मेंबर की पार्लियामेंट है कोलंबिया की, उसमें से 25 सीटें केवल लेफ्टिस्ट ब्लॉक के पास है। तो अगर इंपॉर्टेंट बिल या कोई एक्ट Gustavo petro को कोलंबियन पार्लियामेंट से पास कराना है तो वो मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि 188 मेंबर की कोलंबियन पार्लियामेंट में केवल 25 मेंबर ही लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं। प्लस अभी भी कहीं ना कहीं कोलंबिया के अंदर जो ड्रग कार्टल्स हैं वो एक प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। अभी भी ड्रग कार्टल्स काम करते हैं, पहले की बेसिस पे ऑर्गेनाइज्ड और बड़े स्केल पे नहीं करते हैं, बट करते हैं। तो ड्रग कार्टल्स से लड़ना, वेलफेयर मेजर्स को इंप्लीमेंट करना, राइट विंग से लड़ना, इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स को पार्लियामेंट के थ्रू पास कराना, ये अपने आप में ही बहुत बड़ा चैलेंज होगा Gustavo petro के लिए। Let's see Gustavo petro उसको पूरा कर पाते हैं कि नहीं। फिर Gustavo petro ने यह भी बोला है कि कोलंबिया की रिलायंस ऑन फॉसिल फ्यूल्स को हम कम करेंगे, रेन्यूएबल एनर्जी की तरफ शिफ्ट करेंगे। लेकिन ये मुश्किल है क्योंकि कोलंबिया के अंदर जो ऑयल इंडस्ट्री है वो बहुत पावरफुल है, बहुत पावरफुल और अमीर लोग हैं इसमें। आप इन अमीरों से पंगा लोगे, फॉसिल फ्यूल कम करोगे, रेन्यूएबल एनर्जी बढ़ाओगे तो अमीर नाराज होंगे ना, तो ये आपके रोड़ा डालेंगे। ड्रग कार्टल्स के साथ बातचीत करना, ड्रग कार्टल्स को कंट्रोल में करना, वो रोड़ा डालेंगे। राइट विंग तो यहाँ पे रोड़ा डालेगा ही डालेगा, और ऑलरेडी कंट्री में inflation, civil conflict, drug war, economic inequality, ये सब प्रेजेंट है। तो Gustavo petro के लिए आगे आने वाले समय में चीजें प्रॉब्लमेटिक होने वाली है। और सबसे बड़ी बात, यूएस यहां पे परेशान करेगा। ये जो लेफ्टिस्ट है कोलंबिया का, वो यूएस के साथ आइडियोलॉजिकल मैच नहीं रखता। सोचिए, यूएस कैपिटलिस्ट विचारधारा की कंट्री है, तो जो राइटिस्ट तबका है कोलंबिया के अंदर वो यूएस की आइडियोलॉजी के साथ अलाइंड है, और अगर एक लेफ्टिस्ट प्रेसिडेंट आ जाएगा कोलंबिया के अंदर तो वो यूएस को पसंद नहीं आएगा। तो यूएस यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला है Gustavo petro के लिए। तो ये भी एक प्रॉब्लम है जो यहाँ पे पेत्रो को डील करनी है। तो इतने चैलेंजेस के साथ Gustavo petro फाइनली यहाँ पे कोलंबिया की गद्दी पर बैठ रहे हैं। बट ठीक है, अपने लोगों के लिए अगर काम करेंगे, अगर आपके लोग आपसे खुश हैं, अगर आपके लोग सोचते हैं कि भाई हमारा लीडर हमारे लिए सोचता है, तो कहीं ना कहीं एक लीडर अपने लिए अपना रास्ता बना ही लेता है। Let's see क्या होता है। तो ये था आज का editorial. Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर करके जाएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, हो सके तो ज्वाइन हो सुपर।